हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है प्रियंका और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Magnet Brains Hindi Medium पर। Magnet Brains Hindi Medium पर आपको मिलते हैं सिक्स से ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के हाई क्वालिटी कंटेंट। इसके साथ ही Magnet Brains Hindi Medium आपको प्रोवाइड कराता है न सिर्फ सीबीएसई बोर्ड बल्कि अदर स्टेट्स बोर्ड जैसे कि MP board, UP board, Delhi board, Bihar board, Rajasthan board जैसे बोर्ड्स के फुल्ली ऑर्गेनाइज कोर्सेज, और ये सभी कोर्सेज आपको मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। जी हाँ बच्चों, इसके लिए आपको किसी भी तरह का कोई भी पेमेंट नहीं करना पड़ता। अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हैं तो उसके लिंक भी आपको नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए इसी जानकारी के साथ शुरू करते हैं आज की क्लास। और आज हम क्या करने वाले हैं, हम पढ़ रहे हैं हमारा पाठ नौ, जिसका नाम क्या है, जिसका नाम है Vidyut Tatha Paripath, मतलब कि इलेक्ट्रिसिटी एंड सर्किट। ठीक है, तो हम इस चैप्टर में काफ़ी सारी चीज़ें पढ़ चुके हैं। हम विद्युत सेल जान चुके हैं, विद्युत परिपथ जान चुके हैं, विद्युत बल्ब के बारे में जान चुके हैं, बल्ब से जुड़ा हुआ सेल ये भी हम पढ़ चुके हैं। इन सारी चीज़ों को तो हमने पढ़ लिया है, लेकिन आज हमारा टॉपिक क्या होने वाला है, तो आज हमारा टॉपिक होगा विद्युत स्विच। अब जब हमने विद्युत सेल देख ली, विद्युत सेल से सेल से जुड़ा हुआ जो बल्ब है वो भी देख लिया, फिर उसके बाद जो एक पूरा परिपथ बनता है जिसकी वजह से वो बल्ब जलने लगता है, हमने वो भी देख लिया। लेकिन एक और चीज़ होती है जो हम हमेशा देखते हैं, वो होता है एक विद्युत स्विच। चाहे हम टॉर्च में बात करें, एक स्विच होता है जिसे हम आगे पीछे ऑपरेट करते हैं। दूसरी चीज बात करें तो हमारे घर में लाइट जलाने के लिए, फैन चलाने के लिए क्या होता है, एक स्विच होता है। तो ये स्विच क्या होता है, विद्युत स्विच के ही बारे में आज की क्लास में हम बात करने वाले हैं। अगर आपने इस पार्ट के पहले के जो टॉपिक्स हैं उनको अभी तक नहीं पढ़ा है, नहीं देखा है, तो आप उन्हें प्लेलिस्ट के माध्यम से पढ़ सकते हैं। इसके साथ ही अगर पार्ट एक से लेकर के पार्ट आठ तक भी आपका कोई सा चैप्टर छूट गया है, आप नहीं पढ़ पाए हैं, तो उसे भी आप प्लेलिस्ट के माध्यम से पढ़ सकते हैं। काफ़ी सारे बच्चे नीचे कमेंट सेक्शन में यही पूछते रहते हैं, मैम पार्ट तीन कहाँ मिलेगा, मैम पार्ट पाँच कहाँ मिलेगा। तो बच्चों मैं हर वीडियो के पहले ही आपको बता देती हूँ कि कोई भी चैप्टर अगर आपका छूट गया है, कोई टॉपिक अगर आपका छूट गया है, तो आप उसे प्लेलिस्ट के माध्यम से पढ़ सकते हो। वहां पर आपको सारी चीजें जिस तरीके से जब मैंने पहले पढ़ाई थी ना उसी तरीके से है। ऐसा कुछ नहीं है कि प्लेलिस्ट में आपको कुछ अलग तरह की चीजें मिलेंगी, नहीं, ये वही वीडियोस हैं जब मैं स्टार्टिंग से आपको पढ़ाते चले आ रही थी। ठीक है, तो परेशान नहीं होना है, किसी तरह की कोई टेंशन नहीं लेने की कहाँ क्या चीज़ मिलेगी, सारी चीज़ें उपलब्ध है Magnet Brains Hindi Medium पे। बस आपको प्लेलिस्ट पे जाके अपनी क्लास, अपना सब्जेक्ट डाल के सारी चीज़ें आप ढूंढ सकते हो और पढ़ सकते हो। ठीक है, अब तो क्लियर है, अब तो कोई डाउट नहीं है ना, तो चलो बढ़िया है। अब हम करते हैं क्या, इस टॉपिक को स्टार्ट करते हैं, लेकिन इससे पहले एक ही चीज़ बोलूँगी, फटाफट से कर दो वीडियो को लाइक और हाँ अपने दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलना है। तो चलो जल्दी जल्दी से उन्हें शेयर करो और हाँ लाइक भी कर देना। मैं चलती हूँ टॉपिक की तरफ।
तो देखो, विद्युत स्विच की बात करें तो टॉर्च को ऑन अथवा ऑफ करने में विद्युत बल्ब को विद्युत सेल की नोक से स्पर्श कराते अथवा हटाते हैं। अब क्या है, जब हम विद्युत, हम स्विच मतलब क्या करते हैं, टॉर्च को जब ऑन करते हैं, जब वो जलने लगता है, और जब ऑफ करते हैं, तो जो हमने एक पूरा क्या बनाया था, विद्युत सेल और विद्युत बल्ब का क्या बनाया था, एक परिपथ बनाया था, ठीक है, ओके, कुछ ऐसा था। अब देखो बेटा, अगर मैं क्या करूं, ये वाले भाग को, ठीक है, यहाँ पे दो फिला इसके टर्मिनल थे और इसके भी दो टर्मिनल हैं, यहाँ पे प्लस होता है, यहाँ पे माइनस होता है। एक टर्मिनल को तो मैंने वायर से यहाँ पे जोड़ दिया, ये वाले के लिए अब मैं क्या करूँ, यहाँ पे जो एक टोपी रहती है जिससे ये जुड़ा रहता है, अब मैं अगर इसको इसकी टोपी से क्या करूँ, टच कराऊं, हटाऊं, टच कराऊंगी तो ये क्या हो जाएगा, जल जाएगा। अभी ये नहीं जल रहा, एक और मैं बना देती हूँ जिसमें क्या दिखेगा आपको, ये जलता हुआ दिखेगा, ठीक है। आपको भी ये चित्र बनाने की प्रैक्टिस होनी चाहिए। आ रही है बात समझ? गंदा बन गया, ठीक है। <clears throat> ओके, अब देखो, जब ये टोपी से, उस सेल की टोपी से टच है तो ये जल रहा है, मतलब कि हम क्या बोलेंगे, यहाँ पर, यहाँ पर वो क्या है, यहाँ पर ये ऑन है और यहाँ पे क्या बोलेंगे, ऑफ है, ठीक है। तो क्या करना है, जब हमें टॉर्च को ऑन अथवा ऑफ करना है तो हम क्या करते हैं, विद्युत बल्ब को विद्युत सेल की नोक से स्पर्श कराते हैं। जैसे ही हमने स्पर्श कराया ये ऑन हो गया, जैसे ही हमने हटाया ये ऑफ हो गया, ठीक है। ऐसी चीजें देखने को मिली। ये एक साधारण विद्युत स्विच था, इसे उपयोग करना सुविधाजनक नहीं है। अब ये क्या है, यहाँ पर ये एक स्विच की तरह काम कर रहा है। विद्युत स्विच का काम क्या होता है हमारे घर में, कभी आपने देखा है ना, विद्युत स्विच जैसे हमने बटन चालू की, स्विच ऑन किया, लाइट जल जाती है, स्विच ऑफ किया, लाइट बंद हो जाती है, फिर स्विच ऑन किया, फिर लाइट जल जाती है, फिर स्विच ऑफ किया, फिर लाइट बंद हो जाती है। तो वही चीज तो यहाँ भी हो रही है, जैसे ही नोक से टच कराया ऑन हो गया, जैसे ही नो, नोक से हटाया ऑफ हो गया। तो क्या ऐसा नहीं लग रहा है यहाँ पे ये विद्युत स्विच की तरह कार्य कर रहा है? बिल्कुल कर रहा है ना, लेकिन इस तरीके से काम करना असुविधाजनक है भाई, असुविधाजनक नहीं, खतरनाक है, सुविधाजनक नहीं है बोल रहे हैं, ये तो खतरनाक भी है, ठीक है। और दूसरी चीज क्या है कि सुविधाजनक क्यों नहीं है, क्योंकि ये बार बार हम क्या कर रहे हैं, बल्ब को उठा रहे हैं, फिर यहाँ पे टच करा रहे हैं, मतलब हमें टच करके ऐसे पकड़े रहना पड़ेगा, है ना, क्योंकि छोड़ा तो बल्ब गिर सकता है, टूट सकता है।
यहाँ पे फिर हमें हटा रहे हैं तो उसको उठा के वापस से नीचे, मतलब कितना ऐसा मेसी सा हो रहा है, मतलब मजा नहीं आ रहा है ना। हमको बड़ी असुविधाएं हो रही है कि अरे यार फिर से बल्ब को उठा के फिर रखना पड़ेगा, फिर हटाना पड़ेगा। तो ये क्या है, ये बड़ा असुविधाजनक था। तो इसके लिए कुछ युक्ति ढूंढी जाएगी ना। हम अपने उपयोग के लिए दूसरा सरल एवं सुविधाजनक स्विच बना सकते हैं। अब अगर हम देखो, ये पाठ जो है ना हमारा विद्युत तथा परिपथ, बहुत सारी चीज़ें तो आपके लिए ऑलरेडी बना के रख दी गई है, जैसे विद्युत स्विच तो बन चुका है, लेकिन इस पाठ में आपको नई नई चीज़ें बनाना सिखाया गया है, नई नई चीज़ें बताया गया कि आखिर कोई चीज़ बनती कैसे है। अब जैसे विद्युत स्विच है तो यहाँ हम विद्युत स्विच को थोड़ी ना वो कर रहे हैं, हमें तो ये सीखना है कि विद्युत स्विच का काम भी हम तो जानते हैं कि ऑन ऑफ कर रहे हैं, लेकिन ये बनता कैसे है, क्या इसके अंदर के पीछे का मैकेनिज्म होता है, कैसे ये काम करता है, ये सारी चीज़ों की हम यहाँ पर बात करेंगे। तो अब हमने जाना कि ये वाला जो तरीका था इससे कुछ मज़ा नहीं आ रहा है, बड़ी असुविधा हो रही है, तो क्यों ना हम एक काम करें कि इस अपने उपयोग के लिए एक दूसरा सु-, सुविधाजनक स्विच बनाते हैं, ऐसा स्विच जो सरल भी हो और सुविधाजनक भी हो, है ना। तो चलो हम देखते हैं कि आगे हम क्या या कैसा बनाएंगे। एक काम करो, ये बने रहने देती हूँ, ये हटा देती हूँ, है ना, हो सकता है इस चित्र की फिर से जरूरत पड़ जाए। अच्छा, यहाँ पे तो टॉर्च ही आ गया, क्या करूँ अब, इसको हटा दूं? चलो हटा देती हूँ, फिर से बना दूंगी। अब देखो यहाँ पर हमें टॉर्च का आंतरिक आरेख दिया गया है। टॉर्च की बात हो रही थी ना, तो देखो यहाँ पर आप देखोगे स्लाइड स्विच दिख रहा है जिसको हम ऊपर और नीचे स्लाइड कर सकते हैं। अब देखो ये जो स्लाइड स्विच है, आप ध्यान से अगर देखोगे तो ये देखो किस तरह से यहाँ से ये जुड़ा हुआ है ऊपर, ठीक है, इस वाले भाग से, और नीचे से जुड़ा हुआ है ये कुछ यहाँ इस भाग से, मतलब कि देखो ये यहाँ से माइनस वाले टर्मिनल से जुड़ा है और यहाँ ऊपर प्लस वाले टर्मिनल से जुड़ा है। जैसे ही ये क्या होगा, इसको हम ऊपर करते हैं, ये इससे टच हो जाता है तो ये क्या होता है, बल्ब जलना शुरू कर देता है। जैसे ही हम नीचे करते हैं तो ये वाली चीज़ जो है ये ऊपर उठ जाती है, मतलब उसके टच में ही नहीं रहती, जैसे अभी हमने देखा था ना बल्ब वाले में, तो क्या हो जाता है, ये बंद हो जाता है। तो पहले तो अंदर के सारे भाग देख लो, ये बल्ब है, यहाँ पर एक परावर्तक लगा रहता है जिससे क्या होता है, रोशनी परावर्तित होती है और हमें काफ़ी सारी रोशनी मिल जाती है इस छोटे से बल्ब से। ये है प्लास्टिक का आवरण जो उसके चारों तरफ रहता है। यहाँ पे देखो विद्युत सेल लगी हुई है, एक और दो। आते थे कभी आपने वो टॉर्च देखे हैं, वो सिल्वर कलर के आते थे, उसमें मोटी वाली सेल, ऐसे दो सेल डालनी पड़ती थी, मैंने बहुत देखे हैं बचपन में, ठीक है। तो क्या होता था, क्योंकि जब गाँव जा, जाते हैं ना तो गाँव में क्या होती थी, पहले इलेक्ट्रिसिटी नहीं हुआ करती थी, इलेक्ट्रिसिटी सिटी तो अब मतलब विद्युत जो है अब गाँव-गाँव पहुँच चुकी है, बहुत सारी जगह पहुंच चुकी है। लेकिन पहले के टाइम पे क्या होता था कि विद्युत जो थी ना वो शहरों में तो होती थी दिन रात, लेकिन गांव में क्या होता था कुछ ही टाइम के लिए आती थी, जैसे कि कुछ समय के लिए आई और फिर चली जाया करती थी, ठीक है। तो बहुत कम लाइट हुआ करती थी, तो लोग लैंप, वो जो लालटेन होते हैं ना, वो वाले लैंप से और ये जो टॉर्च है, इन्हीं सबसे काम किया करते थे। तो घर में बहुत सारे टॉर्च हुआ करते थे। तो मैंने वहाँ पर देखा था कि वहाँ पर वो जो टॉर्च है उसको कैसे करते थे, तो वो उसमें मोटी वाली सेल होती थी और कुछ इसी तरह से लंबी सी वो होती थी, इसकी ट्यूब होती थी और यहाँ पर दो सेल डाली जाती थी। तो यहाँ पर देखो दो विद्युत सेल दिख रही है आपको, ठीक है। यहाँ पे हमेशा प्लस टर्मिनल है, यहाँ माइनस टर्मिनल है, फिर यहाँ पे प्लस टर्मिनल और यहाँ पे माइनस टर्मिनल है। जैसे ही हम डाल के बंद करते हैं ये पूरा ऐसा कनेक्शन बन जाता है। यहाँ पे स्लाइड स्विच दिए हुए हैं और इसकी वर्किंग भी मैंने आपको बता दी है कि किस तरह से जैसे हम स्लाइड करते हैं तो क्या होता है, यहाँ पर ये टच हो जाता है, ये देखो यहाँ पे टच हो रहा है ना, और जैसे ही टच होगा तो ये क्या होने लग जाएगा, जलने लग जाएगा। और फिर क्या होगा, जैसे ही हम इस स्लाइड को नीचे करेंगे तो ये ऊपर हो जाएगा और जब ये दोनों ऊपर हो जाएंगे, कांटेक्ट में, संपर्क में नहीं रहेंगे, तो ये बल्ब बुझ जाएगा। तो इस तरह से काम करता है। और देखो इस स्विच की वजह से हमको क्या हुआ, कितनी ज़्यादा आसानी हो गई। अब हमें बार बार बल्ब को उठाना लगाना उठाना लगाना नहीं करना पड़ेगा। क्लियर? अब देखो हम अपना स्विच बनाना सीखते हैं कि अगर हमें अपना स्विच बनाना है तो हम कैसे बनाएंगे। तो हमको करनी पड़ेगी क्रियाकलाप नंबर चार, ठीक है। और क्रियाकलाप चार में क्या कहा है कि क्या क्या सामान लेना है, कैसे कैसे करना है, पहले पढ़ लेती हूँ फिर समझा देती हूँ। देखो आप दो ड्राइंग पेन, एक सुरक्षा पेन, सुरक्षा पेन मतलब कि जो आपकी सेफ्टी पेन आती है, ठीक है। तो एक ड्राइंग पेन ले लिए, ड्राइंग पेन आती है वो गोल सी रहती है, पीछे से बहुत शार्प रहती है, ऐसे करके हम क्या करते हैं ड्रॉ, उस पर किसी भी बोर्ड पे उस पर ड्रॉ कर देते हैं उसको, है ना। तो ड्राइंग पेन और सुरक्षा पेन या फिर पेपर क्लिप ले सकते हैं। दो तार तथा थर्माकोल या फिर लकड़ी के बोर्ड से एक विद्युत स्विच तैयार कर सकते हैं। क्या क्या चीजें ले ली, ड्राइंग पेन ले ली, सेफ्टी पिन ले ली, ठीक है, पेपर क्लिप भी ले सकते हैं सेफ्टी पिन की जगह। दो वायर ले लिए, तार, थर्माकोल और वुडन बोर्ड, इनमें से कुछ भी ले सकते हैं, ठीक है। ठीक, तो हम क्या कर सकते हैं, हम इन सभी का यूज कर सकते हैं, ठीक है। और फिर उसके बाद यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, तो ये सारी चीजें हमने ले ली, ये आपके सामान हैं, ठीक है। तो क्या है आपके ये सारे सामान, आपके सामान हैं जिनको आप क्या कर सकते हैं, ले सकते हैं। ड्राइंग पिन, सेफ्टी पिन, दो वायर ले लो, थर्माकोल या फिर वुडन का क्या ले लो, बोर्ड ले लो, और इन सभी चीज़ों को ले करके फिर आपको आगे क्या करना है, तो देखो आगे अब हम क्या करेंगे, आगे हम क्या करेंगे, सुरक्षा पिन की रिंग में एक ड्राइंग पिन लगाकर इसे थर्माकोल शीट पर गाड़ दीजिए। अब क्या करना है, <clears throat> ये हमारी सेफ्टी पिन है, तो हमारी सेफ्टी पिन कुछ ऐसी होती है, ठीक है, ओके। अब ये जो रिंग वाला पार्ट दिख रहा है, इस रिंग में ये देखो, यहाँ पर आप ध्यान से देखो तो ये ड्राइंग पिन को यहाँ पर क्या किया है, इसको लगा देना है, ठीक है, ताकि हम इसे गोल गोल घुमा सकें आसानी से और ये इधर उधर ना हो। अब क्या करना है, ड्राइंग पिन जब लगा दी हमने, जैसा कि चित्र में दिखाया गया है, ये सुनिश्चित कीजिए कि सुरक्षा पिन आसानी से घूम सके, ठीक है, इसीलिए मैंने बताया घूम सके। अब दूसरी ड्राइंग पिन को थर्माकोल शीट पर इस तरह लगाएं कि सुरक्षा पिन का स्वतंत्र सिरा इसे स्पर्श कर सके। इस प्रकार जुड़ा हुआ सुरक्षा पिन इस क्रियाकलाप में आपका स्विच होगा। अब देखो, एक पिन हमने यहाँ पे लगा दी इसकी रिंग वाले भाग में, दूसरे पिन को यहाँ लगाना है और मतलब आप इसे छू ऐसे करके टच करा के देखो कि ये एक दूसरे से टच तो हो रहे हैं ना जब हम लेके आए, ऐसा नहीं कि बहुत दूर लगा दिया, तो एक को इसके सामने ही लगाना है, लेकिन ये वाली पिन इसे टच कर सके। और इस तरह से हमने क्या किया, इनमें वायर जोड़ा, आगे क्या रहेगा बता रही हूँ, लेकिन ये क्या बन गया हमारा एक साधारण स्विच बन गया। अब देखो इसका काम कैसे होगा। अब विद्युत सेल, बल्ब तथा स्विच को चित्र में दर्शाए अनुसार जोड़कर परिपथ को पूरा कीजिए। अभी तक क्या था, परिपथ अधूरा था। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो वायर हमने लगाया था उसको हमने विद्युत सेल से जोड़ दिया और आगे ले जाके उस वायर को हमने एक बल्ब से जोड़ के इससे जोड़ दिया। अब ये पूरा परिपथ एक हो गया है ना, यहाँ से वायर जुड़ा है सेल से, फिर यहाँ से वायर जुड़ा है इस बल्ब से, और इनके सारे टर्मिनल से जुड़ करके ये वापस से सेफ्टी पिन से जुड़ गया। तो ये सारी चीजें धातु की है, ठीक है, तो धातु की है तो सब पे विद्युत जो है वो क्या कर सकता है, चल सकता है। तो अब यहाँ पर ये जो परिपथ है ये क्या हो चुका है, पूरा हो चुका है, ठीक है। आगे क्या करेंगे, सुरक्षा पिन को इस तरह घुमाएं कि उसका स्वतंत्र सिरा दूसरे ड्राइंग पिन को छुए। अब हमें क्या करना है, इस पिन को ऐसे घुमा करके इस वाले से, ठीक है, दूसरे वाले ड्राइंग पिन से क्या कराना है, टच कराना है। और जैसे हम इसे यहाँ पर टच करा देंगे ना, तो क्या हो जाएगा, ये परिपथ एकदम पूरा हो जाएगा। अभी क्या है, टूटा हुआ है, अधूरा है, खंडित है। जैसे ये पूरा हो जाएगा, इसमें विद्युत धारा क्या होना शुरू हो जाएगी, बहना शुरू हो जाएगी, और ये जो बल्ब है ये क्या करने लगेगा, जलना शुरू कर देगा, ठीक है। बात आ रही है, ठीक है। ये स्विच सहित विद्युत परिपथ दिया है और ये देखो यहाँ पर दिया हुआ है कि ये जुड़ गया, तो ये ऑन स्थिति में स्विच कुछ ऐसा दिखेगा कि मतलब कि पिन उससे क्या हो गई है, जुड़ गई है, ठीक है। और यहाँ पर बल्ब जलना शुरू कर देगा।
अब क्या करना है, अब सुरक्षा पिन को ड्राइंग पिन से हटाइए। क्या बल्ब अब भी जलता रहता है? अब हम फिर से क्या करें, इसको वापस इसकी पूर्व स्थिति पे ले आए, फिर से हटा दें और कुछ ऐसे ही रख दें, तो अब ये बल्ब जलना बंद कर देगा। अब ये बल्ब नहीं जलेगा, क्यों? क्योंकि परिपथ जो है अब पूरा नहीं, अब क्या हो गया, टूट गया है, मतलब हमने उसे हटा दिया है। तो स्विच की तरह काम कर रहा है, हमने टच कराया, ऑन हो गया, जैसे ही हटाया ऑफ हो गया, तो ये हमारा यहाँ पर एक स्विच बन जाता है। जब सुरक्षा पिन दोनों ड्राइंग पिनों से स्पर्श करता है तब वह दोनों ड्राइंग पिनों के बीच के रिक्त स्थान को भरता है, तब इस स्थिति में स्विच को ऑन कहते हैं। चूंकि सुरक्षा पिन का पदार्थ विद्युत धारा को अपने में से प्रवाहित होने देता है, अतः विद्युत परिपथ पूरा हो जाता है। इस तरह बल्ब दीप्तिमान होता है। तो जितनी तरह की जो जो चीजें यहाँ पर हुई वही चीजें वहां पर लिखी हुई हैं कि जब इस रिक्त स्थान को हम भर देते हैं, इसको यहाँ ले आते हैं, तो क्या होता है, ये बल्ब जो है ये जलने लग जाता है। क्यों? क्योंकि ये जो बीच का खाली स्थान है ये भर जाता है और इसमें विद्युत धारा का प्रवाह होना शुरू हो जाता है, जिसकी वजह से ये क्या होता है, ये दीप्तिमान हो जाता है। और जैसे ही हम इसे हटाते हैं तो क्या होता है, वापस से विद्युत धारा का प्रवाह रुक जाता है, ये बल्ब बुझ जाता है और उस समय हम इसे क्या कहते हैं कि ये ऑफ की स्थिति में है और यहाँ पर कैसे स्विच ऑन की स्थिति में है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है? यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं है बेटा? किसी भी तरह का कोई डाउट इससे चित्र से रिलेटेड हो या किसी भी चीज़ से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं, बिल्कुल पूछे। ठीक है, ओके। और भाई जिन बच्चों ने अभी तक लाइक शेयर नहीं किया है तो लाइक शेयर भी करना होता है, ऐसे थोड़ी ना कि बस बैठ के बुत की तरह हम पढ़ रहे हैं, है ना। आगे देखें, चलो। इसके विपरीत जब सुरक्षा पिन दूसरी ड्राइंग पिन से स्पर्श नहीं करती है, अब देखो एक तो तरीका अभी जो इन्होंने आगे थ्योरी में बताया, एक वो वो वाला क्या बोलेंगे, एक वो वाली चीज बताई जिसमें क्या है, पिन जो है वो ड्राइंग पिन को टच कर रही है, छू रही है, और दूसरा सीन क्या बता रही है कि जब सुरक्षा पिन दूसरी ड्राइंग पिन को नहीं टच करेगी, स्पर्श नहीं करेगी, तो विद्युत बल्ब जो है वो क्या नहीं होगा, दीप्तिमान, मतलब कि जलेगा नहीं। इस तरह ड्राइंग पिनों के बीच का रिक्त स्थान बंद नहीं होता है तथा परिपथ पूरा नहीं होता है और इस स्थिति में क्या होगा, स्विच ऑफ कहलाता है, जैसा कि चित्र में दर्शाया गया है। क्लियर? ठीक है, स्विच ऑन क्या होता है, स्विच ऑफ क्या होता है, कैसे स्विच बनता है, सारी चीजें क्लियर है। ठीक है, तो देखो स्विच जो होता है ना, ये एक सरल युक्ति है जो परिपथ को जोड़ या फिर तोड़ सकती है। तो स्विच है क्या आखिर में? तो स्विच जो है वो एक ऐसी सरल युक्ति है जिसके द्वारा हम आसानी से किसी भी परिपथ को जोड़ भी सकते हैं और किसी भी परिपथ को तोड़ भी सकते हैं।
घरों में स्विच का उपयोग बल्ब को दीप्तिमान करने तथा अन्य युक्तियों को चलाने के लिए करते हैं। तो घरों में कई सारे कामों में स्विच का प्रयोग होता है, ठीक है। यद्यपि घरों में उपयोग होने वाले स्विच इसी सिद्धांत पर कार्य करते हैं, पर उनके डिज़ाइन जटिल होते हैं। अब जितने भी हमारे घर में कितना भी स्टाइलिश, कितना भी जटिल तरह का क्या लगा हो, स्विच लगा हो, लेकिन वो कार्य कुछ इसी प्रणाली पर करता है। मतलब कि उसकी प्रणाली चेंज नहीं होगी, उसका तरीका चेंज नहीं होगा, बस उसके डिजाइन्स बदल जाएंगे, ठीक है। तो अब हम ऐसे खुला पर, खुला स्विच यूज़ नहीं करते, हम तो एक पैक्ड और अच्छे खासे डिज़ाइन वाले स्विच यूज़ करते हैं। तो आजकल आपने देखा होगा कई सारे अलग-अलग तरह के स्विच आ चुके हैं, ठीक है। तो ये जितने भी स्विच हों, चाहे किसी भी डिज़ाइन के हों, लेकिन वो इसी सिद्धांत पर काम करते हैं जो कि आज हमने यहाँ पर पढ़ा है। ओके, क्लियर है? ठीक है, चले आगे। चलो, तो यहाँ पर हमारा विद्युत स्विच वाला जो टॉपिक था ये क्या हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। एक छोटा सा टॉपिक था, बढ़िया सा टॉपिक था, काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार मज़ेदार टॉपिक भी था। इसमें आपने विद्युत स्विच बनाना भी सीखा और साथ ही विद्युत स्विच के बारे में भी काफ़ी सारी चीज़ें जानी। अब हम इसका जो नेक्स्ट टॉपिक है वो अपनी नेक्स्ट क्लास में करेंगे। तो आगे आने वाली सभी क्लासेस के लिए और इसी तरह के और अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए जुड़े रहिए Magnet Brains के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन के साथ। Magnet Brains इंडिया का number 100% free online education platform. अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हैं तो उसकी लिंक भी आपको नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसी के साथ हमारे पास हैं आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज जो कि यहाँ स्क्रीन पर दिखाए गए हैं। जैसे कि बात करें CBSE board, Delhi board, Bihar board, UP board, MP board, Rajasthan board, साथ ही वैदिक मैथ्स, क्रैश कोर्स और स्पोकन इंग्लिश। और ये सभी टॉप कोर्सेज आपको मिलते हैं हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ इंग्लिश और हिंदी दोनों ही मीडियम में। साथ ही इन कोर्सेज के लिए आपको किसी तरह का कोई पेमेंट नहीं करना पड़ता, कोई सब्सक्रिप्शन नहीं लेना पड़ता, क्योंकि ये सभी कोर्सेज आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं 100% फ्री ऑफ कॉस्ट। और अगर आप हमसे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, ट्विटर पर और टेलीग्राम पर भी। तो अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।